अब उने एक task करेंगे हम three numbers का input लेंगे और उसका average प्रिंट करेंगे तो क्या करेंगे हम यहाँ पे a, b, c यह three variable ले लेंगे a, b, c और उनका average calculate करके उसको print करा देंगे a plus b plus c को divided by three और उसको हम print करा देंगे store करेंगे refresh करेंगे यहाँ पे जब भी हम hello को call करके three number click देंगे four five six तो हमें उसका average मिल जाएगा तो हम एसे छोटपी-छोटपा operations को perform करके भी अपने functions को अच्छी तरह चीख सेच से अब हम क्या करेंगे? एक multiplication table create करने का program करेंगे हम जब भी इसको एक number देंगे उसकी multiplication table create होनी चाहिए, तो हम इसको एक n number as argument लेंगे, और जब भी हम इसको as parameter कोई number value देंगे, तो इसकी table print होनी चाहिए, तो हम यहाप एक for look ले लेंगे, और उसके अंदर एक अपना i name का variable create कर लेंगे, और इसको अपनी n value assign कर देंगे, मतलब हमें 2 का table चाहिए, तो i की value 2 घीका चाहिए, तो i की value 3, और यह table कब तक चलेगी, जब तक यह i की value n into 10 न हो जाए, इससे ज़्यादा हो जाएगी, तो यह लिग terminate हो जाएगा, और last में हम i plus equal to n कर देंगे, मतलब क्या होगा, अबर 2 value देगी हमें i के, तो बाद में 2 plus 2 4 हो जाएगी, बाद में 6 plus to 8 हो जाएगी, तो यह से हमारा table प्रिंट हो जाएगा, अब क्या करेंगे, हम console.log हर बार अपने i को प्रिंट करा देंगे, तो यह हो जए हमारे multiplication table, यहाँ पे refresh कर लेंगे, और हम इसको एक number देंगे, हमें 5 की table प्रिंट करा देंगे, तो यह 5, 10, 15, syringe, 20, 15, 5, तो यह देंगे, पर्चास पे टेबल प्रिंट हो जो जाएगे, तो यहे इसे बिच्ण भी दिच्ण जोलों, यहाँ प्रिंट हो जाएगी, अपनके परिंट हो जाओं धिक्त, आपने Pak्निस में हो एफ उसको करेंद करेंके, आप्ञे से हारेurt, जाण यहाँ में